मुस्कार मैं हूँ राजे इंद्र दियो और एक बड़ी ख़बर आपको दे दें उत्रप्रदेश में एक और विदायक की सदसिता रद्ध हो गई है खतवली के भाश्वा विदायक विक्रम सैनी की सदसिता रद्ध होने की ख़बर आ रही है जी, MPMLA कोट में दो साल की सदसिता स्दसिता रद्ध हो गई है कवाल कांट में विक्रम सैनी को सदसिता मिली थी और इसी आदेश के बाद कोट के MPMLA कोट के स्दसिता रद्ध आपको याद होगा कि इसके लिए एक पत्र भी लिखा था जेंद चौधरी ने विधान सबाद दिक्ष को के आजम खा की सदस्ता अगर रद्ध हो गई तो फिर विक्रम सैनी की सदस्ता क्यों नहीं रद्ध जबके कोट ने उन्हें दो वर्ष की सदा दी है वो कानून इन पर भी लागू है और अब एक बड़ी खबर विक्रम सैनी जो की बीजेपी के अमेले हैं खतवली से उनकी सदस्ता रद्ध होने की खबर आ रही है अनुबहु शुक्ला हमारे साथ जो गया हमारे संबाद दाता और विस्तार से बताएंगे और जिस तरीके से सुप्रिम कोट का जो आजेश है उसके मुताफिक दो वर्ष या उसका अजिक कि जिसे भी सजा हो जई उसकी सदस्ता अपने आप ही रद हो जाती है तो विक्रम सैनी के बीज़ बात करें जो सदस्ता उनकी सदस्ता रद हो चुकी है हाँ ये ज़रूर है कि अभी उनकी जो सीट है उसका नोटिफिकेशन जो रिख होने का जो जारी नहीं किया गया और इस मामिल में तूल कपकला जब आजम खांक को सजा दी हुई और उनकी सदस्ता रद हुई और उसके तुरन बाद विधान सबादेश ने उनकी सीट को रिख गोशित कर दिया तुर जैन चौजरी ने एक पत्र लिखकर तक्रीक माना जो विधान सबाद बेख है उनके सवाल पूछा सजाईने के निसपक्षिता पर सवान खने कर दिये उसके बाहल यह बहुत तेजी हुई है हम कहें विधान सबाद तक्रीवाले से लेकर शाशन तक हार जगया और अब यह तैयारी है कि जल से जल विक्रम सैनी की जो सीट है इससे भी रिक्ट गुषित कर दिया जाए सदस्तिता तो अटमाटिक जा चुकी है लेकिन सीट लिक्ट होने का मतलब है कि नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा इलेक्शन कमिशन को बेजा जाएगा और फिर इलेक्शन कमिशन वहाँ पर बाई इलेक्शन के लिए डेट अनाउंस करेगी तो इसलिए ये नहीं सब्सक्राइब हो जाता है हमें ये जी पूचा कि भाई इसमें इसमें देरी क्यों हुई तो एक चीज जो और सामने आई उसमें ये है कि कई बार कोट का जो आर्डर होता है उसके साफ तोर पर ये लिखा रहता है कि इसकी प्रती है एक कौपी है वो इलेक्शन कमिशन को भी वेजी जाए तो शायद इस मामने में वो चीज नहीं लिखे थी और इसी वज़ा से अब तक उस सीट को रिक्त नहीं गोचित किया गया पर जो मामने में तूल पकड़ा है तो अब अगर हम कहें चाहे विधान सबा सचीवाला है हो चाहे अमने लोग हो सब इसमें तेजी से हैं कि इसमें पूरे मामने में जल पर जल जो लीगल ओपी में उसको लेकर इसीट को रिक्त गोशित किया गया जी बहुत धनिवाद आपका अनुगो अपने मेतपून जानकारियां दी हैं हमारे दर्शकों को आपने बताया कि कैसे स्वता ही सदस्ता रद हो गई एंपीय मेले कोट की ओटर के बास से और उसके बाद इसको विधान सबा सचीवाले की ओर से अब रित घोशित किया गया है सीट को अब इलेक्शन कमिशन को बताया जाएगा इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया को भारत निर्वाचन आयो को और वो इस पे उपचुनाओ कराकर नया जन प्रतिती चुनेगा लेकिन सदसिता स्वताही रद हो गई सीट को रित अब घोशित किया गया है यह एक बारीक सा फर्क भी बताया हमारे सहियों की और बहुत शुक्लाएगा एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी